हे बच्चों, welcome back to neetfundda। मैं हूं आपकी biology एजुकेटर आरजू कुशवाहा और आज हम पढ़ने वाले हैं microbes in human welfare का लेक्चर नंबर टू। मैंने आधा करा दिया था, हमने देखो ये सारे डायग्राम्स कर लिए थे और हम ये microbes in household products कर चुके थे और आज हम करेंगे microbes in industrial products. ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप यहाँ पे नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे कि कोई भी लेक्चर अपलोड हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुँचे। अब देखो यहाँ पे हम देखेंगे कि microbes का इंडस्ट्री के अंदर कैसे यूज़ हो रहा है। यहाँ पे देखो even in industry, wait pen क्यों नहीं चला, even in industry microbes are use to synthesize a number of products valuable to human beings. जैसे दे रखा है यहाँ पे बेवरेजेस, ठीक है, बेवरेजेस से मतलब समझ गए तुम, ड्रिंक, बियर, रम, मतलब शराब, अल्कोहलिक चीज़, अल्कोहल बनाया जा रहा है, ठीक है, इससे, एंड एंटीबायोटिक्स, ठीक है, ये कुछ एग्जाम्पल हैं जिसका यूज़, microbes का यूज़ होता है इन सबको बनाने के लिए, ठीक है। अब देखो production on an industrial scale required growing microbes in very large vessel are called fermenters. मतलब इनका, इन सारी चीज़ों को बनाने के लिए अभी इंडस्ट्री में, घर में कोई चीज़ बनाते हैं तो उस हिसाब से कंटेनर चाहिए होता है जितने लोगों के लिए कुछ बनाना है। बट अभी हमको लार्ज क्वांटिटी में बनाना है तो उसके लिए ना हमें बड़े-बड़े वेसल्स चाहिए होंगे जिनको हम क्या बोलते हैं, जिनको बोला जाता है फर्मेंटर्स, ठीक है। आ जाओ, अब यहाँ पे देखो ये फर्मेंटर्स के डायग्राम तुमको दे रखे हैं, ये दे रखा है, ये, ये क्या है, फर्मेंटर्स हैं, ठीक है। ये देखो इस टाइप से कुछ बनाए जाते हैं, ये पूरा प्लांट है यहाँ पे और ये पिक दे रखी है फर्मेंटर्स की, बड़े-बड़े हैं ये कंटेनर टाइप, ओके। अब देखो यहाँ पे आ जाओ, देखो अब हम पढ़ेंगे फर्मेंटेड बेवरेजेस, ठीक है। Microbes specially yeast have been used from the time immemorial for the production of the beverages like wine, beer, whisky, brandy and rum. Beverages मतलब क्या, मैंने तुमको बताया ना, ड्रिंक, अल्कोहलिक चीज़ों को हम बेवरेजेस बोलते हैं, ठीक है। For this purpose the same is Saccharomyces cerevisiae, जिसका हम किसमें ब्रेड मेकिंग में यूज़ कर रहे थे, और ब्रेड मेकिंग में यूज़ कर रहे थे तो हम उसको क्या बोल रहे थे, बेकर्स ईस्ट बोल रहे थे। बट यहाँ पे नाम चेंज कर दिया है और इसको हम क्या बोलेंगे, ब्रूअर्स ईस्ट बोलेंगे। बट इसके अंदर यूज़ क्या ही हो रहा है, सैक्रोमाइसिस सेरेवेसी ही यूज़ हो रहा है, कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। आ जाओ next, is use for the fermenting malted kernels and fruit juices. Fruit juices जैसे तुमने सुना होगा ना, जैसे वाइन वगैरह ग्रेप से बनती है, बहुत सारे लोगों को पता है। तो क्या बोलेंगे, आधे लोग ना उल्लू बनाने के लिए बोलते हैं अरे नहीं नहीं ये तो ना ग्रेप जूस था, ठीक है। तो ऐसी कहानियाँ बनाते हैं। तो माल्टेड कीरल्स बोल लो, कोई मीठी चीज़ है जैसे कि मान लो ज्वार बाजरा, ये सब क्या होते हैं, माल्टेड कीरल्स होते हैं, ठीक है। अब नीचे आओ, यहाँ पे लिखा है do you, हाँ देखो फिर क्या, हम ये माल्टेड कीरल से हम बना क्या रहे हैं, इससे हम बनाएँगे ethanol. Do you recollect the metabolic reactions which result in the production of ethanol by yeast. इस रिएक्शन को हम क्या बोलेंगे, इसे बोलेंगे इथेनॉल फर्मेंटेशन, ठीक है, ethanol fermentation, okay. Depending on the type of raw material use for the fermentation and type of processing with और विदाउट डिस्टिलेशन। अभी डिपेंड किस पे करता है, विद और विदाउट डिस्टिलेशन ये है। यहाँ पे आओ मैं तुमको बताती हूँ। अरे ये हो क्या जाता है इसको, ये रहा देखो, विद और विदाउट डिस्टिलेशन क्या, अगर मान लो एल्कोहल की वैल्यू, एल्कोहल बोले तो यहाँ पे एल्कोहल क्या है, इथेनॉल, इथेनॉल की वैल्यू अगर थर्टीन परसेंट से ज़्यादा हो रही है, ठीक है, थर्टीन परसेंट से ज़्यादा है, तो वो ना हम विदाउट डिस्टिलेशन नहीं बना सकते। विदाउट डिस्टिलेशन क्यों नहीं, अब मान लो कि बियर है, ठीक है, बियर ना विदाउट डिस्टिलेशन बनती है क्योंकि उसके अंदर जो इथेनॉल की वैल्यू होती है ना कम होती है थर्टीन परसेंट से, ठीक है। अब देखो अगर इसमें थर्टीन परसेंट से ज़्यादा वैल्यू हो जाती है किसी भी ड्रिंक की तो वो ना पॉइजनस हो जाएगा, ठीक है, पॉइजनस हो जाएगा तो बंदा मरने के चांसेस होते हैं। तो समटाइम्स न्यूज़ में देखा होगा कि पॉइजनस शराब वगैरह ये सब, तो शायद इसी वजह से ये सब चीज़ें होती होंगी, I don't know, मुझे नहीं पता, इतना नहीं पता, तो इतना तुम पता भी मत करो अभी, तो इतना ही <laughs> देख लो। अभी भी इतने में बड़े खुश हो गए होंगे वैसे भी, है ना, कि हम पी सकते हैं ये ये वो, तो चलो आ जाओ, है ना। तो समझ में आ गया। तो ये क्या है, बियर को हम विदाउट डिस्टिलेशन बनाते हैं, मतलब कि इसमें जो अल्कोहल की वैल्यू होती है वो थर्टीन परसेंट से कम होती है। और जो आगे वाली देखो बियर एंड वाइन, ठीक है, वाइन, वाइन को क्या, वाइन को बोलते हैं कि ग्रेप जूस से बनाते हैं, ग्रेप जूस से ही बनाते हैं ना, फ्रूट जूसेस से बनाते हैं वाइन को। इसकी भी जो अल्कोहल की वैल्यू इसके अंदर होती है थर्टीन परसेंट से कम होती है। अभी मैं बताऊँगी तुमको कितनी होती है, नाइन टू ट्वेल्व परसेंट होती है, ठीक है ना। और अगर बियर की बात करें तो बियर के अंदर अल्कोहल की वैल्यू बहुत ही ज़्यादा कम होती है, three to six पर, सिक्स परसेंट होती है, ठीक है। कितनी, थ्री टू सिक्स परसेंट बहुत कम है, ठीक है ना। तो ये मत सोचना कि चलो पी लेते हैं, ऐसा कुछ नहीं, चलो ठीक है, आराम से रहना है, पढ़ने वाले बच्चे ऐसे काम नहीं करते, ओके। तो चलो अब समझ में आ गया ये। और बाकी यहाँ पे रही कि तुमको बिस्की है और ब्रांडी है, ये सब ये देखो आ गए यहाँ पे। बिस्की और ब्रांडी को किससे बनाते हैं, ये तो ऊपर वाला ही है, ये सब डिस्टिलेशन के थ्रू बनाते हैं क्योंकि इनके पास थर्टीन परसेंट से बहुत ज़्यादा, मतलब ये मान लो इथेनॉल की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा होती है इनके पास, ठीक है। कहाँ गए देखो, Different type of alcoholic drink are obtained. Wine and beer are produced without distillation and whereas whiskey, brandy and rum are produced by the distillation of the fermented broth. ठीक है, अब वो फर्मेंटेड ब्रोथ तुमको अभी दिखाए थे ना ऊपर, कंटेनर्स थे वो फर्मेंटर्स थे, ठीक है, पूरा प्लांट बना रखा है भी डायग्राम में, ये देखो यहाँ पे ये रहे, ठीक है। अब मैं तुमको इनकी भी वैल्यू बता देती हूँ कि विस्की के अंदर कितनी होती है, ठीक है। तो विस्की के अंदर अगर इथेनॉल की क्वांटिटी हम बताएंगे, इसको पेन को ले लेते हैं, तो विस्की के अंदर 50% इथेनॉल होता है, ठीक है। ब्रांडी के अंदर होता है 60 से 70%, ओके, एंड रम के पास होता है 40%, ठीक है ना। और ये सब चीज़ें जैसे रम, तो रम तो मैंने बहुत कॉमनली सुना है कि सर्दियों के टाइम पे लोग पीते हैं, तो विस्की ब्रांडी भी ग-, सर्दियों के टाइम पे ज़्यादा पीते हैं, ठीक है ना। आ जाओ, अब हम पढ़ेंगे यहाँ पे एंटीबायोटिक्स। देखो, antibiotics produced by the microbes and regarded as one of the most significant discoveries of the twentieth century and have greatly contributed towards the welfare of human society. Anti is a Greek word that means against, है ना, और बायो का मीन होता है लाइफ, ठीक है। Together they mean against life, ठीक है। अब अगेंस्ट लाइफ भी कैसे है? एंटीबायोटिक क्या है? हमको बचा रही है और माइक्रोब को मार रही है, ठीक है। तो वो किसके? माइक्रोब के लिए अगेंस्ट लाइफ है, ठीक है। Whereas the reference to human being they are pro life, और ह्यूमन के लिए कैसी है? प्रो लाइफ है, ठीक है। And not against, pro life का मतलब है not against, ठीक है, समझ में आ गया। एंटीबायोटिक्स आर कमर्शियल, कमर्शियल है नहीं, antibiotics are chemical substances which are produced by same some microbes and can kill और retard a growth of other, ठीक है, जो कि डिजीज कॉजिंग Microbes होते हैं, ठीक है। You are familiar with the commonly use antibiotic penicillin. Penicillin के बारे में सबने सुना होगा क्योंकि पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी, ठीक है। कहा गया do you know that penicillin was first antibiotic to be discovered? पता था। It was a chance by chance discovery थी जो किसने की थी? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। जब वो क्या कर रहे थे, वो वर्क कर रहे थे, मतलब वो लैब में काम कर रहे थे, किसके ऊपर? स्टेफाइलोकोकस के ऊपर काम कर रहे थे, ठीक है। पर क्या हो रहा था, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, once observe a mould growing on one of the unwashed culture. जो अनवॉश्ड कल्चर था उनका, वहाँ पे एक मोल्ड ग्रो कर गया, मोल्ड मतलब फंजाई ग्रो कर गई, ठीक है, जो कौन सी थी? पेनिसिलिन थी, और जो कि पेनिसिलिन ना ग्रो नहीं होने दे रही थी किसको? स्टेफाइलोकोकस को ग्रो नहीं होने दे रही थी, ठीक है ना। तो ये कैसी थी? बाई चांस डिस्कवरी थी, तो इन्होंने थोड़ा गौर किया कि ऐसा क्यों नहीं हो रहा है। तो स्टेफाइलोकोकस इसलिए ग्रो नहीं हो पा रहा था क्योंकि वहाँ पे क्या था, पेनिसिलिन था जो उसको मार रहा था, ग्रो करने से रोक रहा था, ठीक है।
कहाँ गया? He found out that it was due to chemical production by mold and he named it penicillin, ठीक है। After the mold penicillin notatum, however it its full potential as an effective antibiotic was stabilized much later by Ernest Chain and Howard Florey. मतलब कि कैसे वर्क करती है, क्या करती है, ये सब किसने पता किया? Ernest Chain and Howard Florey ने, ठीक है। This antibiotic was extensively use to treat American soldiers, ठीक है। जब कब हुआ था? वर्ल्ड वार सेकेंड में पेनिसिलिन का यूज़ हुआ था। ये NEET में क्वेश्चन बहुत बार आया है, ठीक है। और यहाँ पे लिखा हुआ है फ्लेमिंग, चेन एंड फ्लोरे को नोबेल प्राइज़ भी मिला था, ठीक है, फॉर this discovery. नीचे आओ। जब पेनिसिलिन को खोज लिया गया तो उसके बाद साइंटिस्ट लोगों ने सोचा कि ऐसे करके हम और भी एंटीबायोटिक्स बना सकते हैं, तो उन्होंने और भी एंटीबायोटिक्स बनाई। अब यहाँ पे देखो, antibiotics have greatly improved our capacity and treat deadly diseases such as plague है, वूपिंग कफ एंड काली खांसी, वूपिंग कफ को कहते हैं डिप्थीरिया एंड लेप्रोसी, ठीक है, which use to kill millions of all over globe, ठीक है। Today we can not imagine a world without antibiotics. अब देखो मैं तुमको यहाँ पे ना इनके पॉजिटिव एजेंट्स भी बता देती हूँ, ओके। तो सबसे पहले हम बात करेंगे प्लेग की। पेन ले लेती हूँ मैं यहाँ पे। प्लेग का अगर पॉजिटिव एजेंट की बात करेंगे तो इसका पॉजिटिव एजेंट होता है यर्सिनिया पेस्टिस। यर्सिनिया पेस्टिस, इतनी सुंदर राइटिंग है मेरी, पर यहाँ पे इतनी गंदी हो जाती है। उसका वेक्टर क्या होता है? रेड फ्ली, ठीक है, मतलब रेड फ्ली से जाती है और जीनोप्सिला इसका वेक्टर होता है, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाओ वूपिंग कफ पे, ठीक है। वूपिंग कफ को हम काली खांसी भी बोलते हैं और वूपिंग कफ को ना हम पर्ट्यूसिस भी कहते हैं, ठीक है। और इसका जो पॉजिटिव एजेंट होता है वो होता है बॉर्डेटेला, बॉर्डेटेला पर्ट्यूसिस, ठीक है, बॉर्डेटेला पर्ट्यूसिस। अरे सुन लो यार तुम, तुम ना मेरी राइटिंग इसमें बड़ी बेकार आती है। नेक्स्ट है यहाँ पे डिप्थीरिया दे रखा है यहाँ पे, ठीक है। डिप्थीरिया को हम गल घोटू कुछ टाइप ऐसी लिखा हुआ है ना, गल घोटू है ना। डिप्थीरिया को हम, डिप्थीरिया किसके थ्रू होता है? ये होता है कोनोबैक्टीरियम डिप्थीरी, ठीक है, डिप्थीरी, डिप्थीरी। अरे लिखने का कुछ फ़ायदा नहीं है ना मेरा, छोड़ो नहीं लिख रही मैं। यहाँ पे लेप्रोसी की बात कर रहे हैं, ठीक है। लेप्रोसी होता है माइकोबैक्टीरियम लेप्री के थ्रू, ठीक है। और, और भी कुछ है यहाँ पे? नहीं नहीं पूरे हो गए, चलो समझ में आ गया।
हाँ यहाँ पे कुछ लिखा होता है, can you name some other antibiotics, तो किसी एंटीबायोटिक्स का नाम बता दो तुम कमेंट बॉक्स में, मैं बताती हूँ, ठीक है। तो मैं कुछ बता दें, एम्पीसिलिन हो गई और कैनामाइसिन, ये सब किसी एंटीबायोटिक्स के नाम है, ठीक है। कुछ तुमको आते हैं तो बताओ। अब हम पढ़ेंगे chemicals, enzyme and other bioactive molecules, okay. ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इससे ना बहुत सारे क्वेश्चन आ सकते हैं। एक्चुअली तो इस चैप्टर से इतने सारे क्वेश्चन बना सकता है ना बंदा, पूरा चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। तुम देख रहे हो ना कितनी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें आ रही हैं। अब देखो यहाँ पे इसमें से भी पाँच छः सात क्वेश्चन बन सकते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, दस मान लो इसमें से, हर लाइन में क्वेश्चन है। अब देखो microbes are also use for commercial and industrial production production of certain chemicals like organic acid है, एल्कोहल्स हैं, एंजाइम्स हैं, ये सब बनाते हैं, ठीक है, Microbes के थ्रू। एग्जाम्पल ले लो, देखो acid production are Aspergillus niger से क्या बनता है, एक फंगस है, इससे हम बनाते हैं सिट्रिक एसिड, एस्परजिलस नाइगर से सिट्रिक एसिड, ठीक है। एसिटोबैक्टर एसिटी से बनता है एसिटिक एसिड, ठीक है। क्लोस्ट्रीडियम बोटाइलिकम से बनता है ब्यूटायरिक एसिड, और लैक्टोबैसिलस अभी हमने पीछे ही पढ़ा था एल बी, जो किसमें था, लैक्टिक एसिड बनता है, किसके अंदर था ये, दही के अंदर, कर्ड बना रहे थे हम लैक्टोबैसिलस से, ठीक है। ईस्ट है यहाँ पे सैक्रोमाइसिस सेरेबिसी है, जो अभी हमने अभी पढ़ी है ना, सैक्रोमाइसिस सेरेबिसी को हम ब्रूअर्स ईस्ट और बेकर्स ईस्ट बोल रहे थे, ठीक है। ड्रिंक और ब्रेड वगैरह बनाने में हम यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, ये सब। और इससे क्या बनाते हैं हम, इथेनॉल बनाते हैं, ड्रिंक्स बना रहे थे ना अभी, ठीक है। Microbes are also use for the production production of enzymes, हम Microbes से एंजाइम्स भी बनाते हैं, जैसे कि लाइपेजेस हैं, ठीक है, यूज़ करते हैं हम डिटर्जेंट के अंदर। लाइपेजेस क्या करता है, फैट को डाइजेस्ट कर जाता है, ठीक है, और मतलब रिमूव करता है ऑयल स्टेन, ठीक है, ये सब लॉन्ड्री प्रोडक्ट्स बनाने में यूज़ होता है लाइपेजेस का, ठीक है। You must have notice that bottle juice bought from the market are clear as compare to those made at home, ठीक है। तुम घर पे बनाते हो और जो मार्केट से लाते हो ना, बोतल जूस होते हैं, उनमें ना तुमको डिफरेंस दिखेगा, वो बड़े ही क्लियर साफ सुथरे अच्छे से लगते हैं, और जो हम घर पे बनाते हैं उसका टेस्ट भी थोड़ा डिफरेंट होता है, ठीक है। वो क्यों होता है, क्योंकि यूज़ किया जाता है उनको क्लेरिफाई करने के लिए किसका, पेक्टिनेसिस का, ठीक है, पेक्टिनेसिस एंड प्रोटीएसिस का यूज़ करते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ आ गई, यहाँ पे स्ट्रेप्टोकाइनेज आ गया। Streptokinase produce by the bacterium जिसका नाम है streptococcus and modified by genetic engineering, it used as a clot buster, ठीक है, for removing clot from the blood vessel of patient who have undergone myocardial infarction, ठीक है, लीडिंग टू हार्ट अटैक, ठीक है। तो क्लॉट बस्टर, तो पता है कैसे क्वेश्चन आता है इसमें ना, मैचिंग मैचिंग वाला बहुत आता है, ठीक है। तो तुमको एक साइड क्लॉट बस्टर दे दिया जाएगा और एक साइड लिख दिया जाएगा स्ट्रेप्टोकाइनेज, ठीक है। तो तुमको बताना है कि इसका आंसर क्या है, ठीक है। ऐसे तुमको मैच कराने हैं, ठीक है। अब देखो अनदर बायोएक्टिव मॉलिक्यूल है, साइक्लोस्पोरिन ए है, is used as an immunosuppressive agent, ठीक है, जो कि ऑर्गन ट्रांसप्लांट होता है ना, अब किसी और बंदे का ऑर्गन है किसी और दूसरे बंदे में जा रहा है, तो जो इम्यूनोसप्रेसिव एजेंट है ना सप्रेस कर देता है, मतलब कि समटाइम्स फाइट होने लग जाती है ना दूसरे दूसरों की एंटीबॉडी एंटीजन ऐसे करके, तो ये इम्यूनोसप्रेसिव एजेंट वहाँ पे काम करता है, ठीक है। Is produce by the fungus जिसका नाम है ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम। क्या नाम है? ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम नाम है, ठीक है, जो कि साइक्लोस्पोरिन ए को प्रोड्यूस करेगा। ओके, आप देखो यहाँ पे स्टेटिन, स्टेटिन नाम है, ठीक है, ये क्या है? ईस्ट से प्रोड्यूस हो रहा है जिसका नाम है मोनस्कस परप्यूरा, ठीक है, मोनस्कस परप्यूरस है, ठीक है। हैव बीन बाय कमर्शियल, रुको इसे इरेज करके नीचे लिखती हूँ, आ जाओ। देखो have been commercialised as a blood cholesterol lowering agent, ठीक है, क्या ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम है जो कि साइक्लोस्पोरिन ए को प्रोड्यूस कर रहा है। इसका काम क्या है? कोलेस्ट्रॉल को कम करना, ठीक है। It act by competitively inhibiting the enzyme responsible for synthesis of cholesterol, ठीक है। तो गाइज अभी मैंने इतना ही पढ़ाया, हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे Microbes in सीवेज ट्रीटमेंट, ठीक है। सीवेज ट्रीटमेंट हम पढ़ने वाले हैं इसके बाद में, ठीक है। आपने इससे पहले वाला लेक्चर नहीं देखा है तो उसको भी देख लें। Hope you like the video. अगर बच्चों आपको वीडियो अच्छा लगा हो, आपको मज़ा आया हो पढ़ने में, तो please like share subscribe. Okay, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।